Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood and आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं NTA UGC NET paper 1 में आईसीटी यूनिट का फुल सिलेबस मॉक टेस्ट। तो इस मॉक टेस्ट में मैं जितने भी क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आई हूँ ये सारे के सारे most important and most expected questions हैं जो कि 100% एग्जाम में एज इट इज पूछे जा सकते हैं। सो, इसी के साथ इस मॉक टेस्ट में मैं आप लोगों को डिटेल में सारे सॉल्यूशंस भी बताऊंगी, सारी एक्सप्लेनेशन मैं आपको इमेजेस एंड ग्राफ्स की हेल्प से बताऊंगी, सो that difficult से डिफिकल्ट टॉपिक भी आप लोग इजीली इस मॉक टेस्ट की हेल्प से समझ सको। इसके साथ ही स्टूडेंट्स, इस मॉक टेस्ट का एक रूल मैं आपको बता देती हूँ, वो ये है कि जैसे ही क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आएगा आपको वीडियो को पॉज करना है, क्वेश्चन को अच्छे से समझना है एंड then जो भी आपका आंसर होगा उसको आप कहीं पे नोट कर लीजिएगा। एंड इसके बाद आपको करना क्या है कि इस वीडियो के एंड में जितना भी आपने स्कोर किया है ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि कितना एग्जैक्टली आपको आईसीटी यूनिट का नॉलेज है एंड कितना आप स्कोर कर सकते हो। सो, बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर। उस पे जाने से पहले आपको ये भी पता होना चाहिए कि यूजीसी नेट पेपर, जिसमें कि दो पेपर को इसमें डिवाइड किया जाता है, that is paper 1 and paper 2। So paper 1 जो है ये कॉमन पेपर होता है जिसमें से कि टोटल 50 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एंड पेपर 2 होता है हमारा subject related paper. So paper 1 बहुत ही ज्यादा स्कोरिंग होता है एंड इसकी हेल्प से आप लोग कम समय में भी जेआरएफ का ड्रीम अपना पूरा कर सकते हो। सो, इसके लिए पेपर 1 की प्रिपरेशन अच्छे से हो, ग्लोबल ऑनलाइन की टीम आपके लिए लेकर आई है क्विक रिवीजन पीडीएफ। इस पीडीएफ की सबसे अच्छी बात यह है कि आप चाहे इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स हो या फिर हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हो, आपको दोनों ही लैंग्वेजेस में इस पीडीएफ में मिलेंगे 2000 प्लस एमसीक्यूज, वो भी 100% गारंटी के साथ। एंड ये बिल्कुल अपडेटेड क्वेश्चंस हैं, इसमें आपको करंट अफेयर्स भी मिलते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। साथ ही आपको previous year questions, most repeated and most expected questions की सीरीज भी इन 2000 क्वेश्चंस में मिलेगी। एंड मैं आपको बता दूं कि इसी पीडीएफ में से बहुत बार as it is questions exam में पूछे जाते हैं। सो आपको करना क्या है, इसको एक्सेस कर लीजिए एंड एग्जाम से पहले सिर्फ एक से दो बार इन क्वेश्चंस का आप ओवरव्यू ले लीजिए, इसको आप रिवाइज कर लीजिए। मैं आपको गारंटी देती हूँ कि पेपर 1 में आप इसके बेसिस पे ही बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। सो इसको ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप की हेल्प से कांटेक्ट कीजिए एंड इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ 599। तो जल्दी से इसको ज्वाइन कर लीजिए। सो, बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। सो, जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे हम लोग टॉपिक वाइज एमसीक्यूज आपके लिए लेकर आए हैं। तो सबसे पहले हम बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन से शुरू करेंगे जो कि पूरी तरह से बेस्ड होंगे इनपुट आउटपुट डिवाइसेस पे। तो पहले क्वेश्चन पे आते हैं। So I wish you all the very best and please cheating बिल्कुल भी मत कीजिएगा।
So first question we have is which of the following groups are only input devices. So यहाँ पे हमारे पास फोर ऑप्शंस गिवन है जिसमें आप देख सकते हो मल्टीपल डिवाइसेस के नाम लिखे गए हैं। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपको वो ग्रुप, आपको वो ऑप्शन सेलेक्ट करना है जिसमें सिर्फ और सिर्फ इनपुट डिवाइसेस ही इंक्लूडेड हैं, राइट। तो आपको इनपुट डिवाइसेस पता होनी चाहिए, बिल्कुल बेसिक चीज है ये। आपके सामने पहले मैं एक लिस्ट लेकर आती हूँ, आई होप आपने वीडियो को पॉज किया होगा। लिस्ट लेकर आती हूँ, इसमें इनपुट डिवाइसेस जो कॉमनली यूज होती हैं उसका नाम है, तो उस अकॉर्डिंग आप यहाँ पे देख सकते हो राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर टू। क्योंकि देखो ऑप्शन नंबर वन में आउटपुट डिवाइस मॉनिटर है, ऑप्शन नंबर थ्री एंड फोर में आउटपुट डिवाइस प्रिंटर है, ठीक है। सो यहाँ पे मॉनिटर भी है, तो आप देख सकते हो। इसके अलावा ऑप्शन नंबर टू ही सिर्फ एक ऐसा है जहां पे सारी की सारी इनपुट डिवाइसेस अवेलेबल हैं। Next question is the number of function keys in a keyboard is. आपको पता है कि कीबोर्ड एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कंप्यूटर सिस्टम में एंड उसमें मल्टीपल कीज होती हैं। सो इसमें पूछा गया है कि फंक्शन कीज कौन सी हैं, तो इसके लिए आपको हर एक की का नाम पता होना चाहिए। ऑप्शंस गिवन है, उससे वीडियो पॉज कीजिए, आंसर दीजिए। सो यहाँ पे आप देख सकते हो ये कीबोर्ड है, यहाँ पे ये वाले न्यूमेरिकल कीज होती हैं, ये वाली भी न्यूमेरिकल कीज होती हैं। इसके बाद ये वाला जो सेक्शन है ये अल्फाबेटिकल कीज है एंड ये है हमारी फंक्शन कीज जो कि एग्जाम में पूछी गई है, ठीक है। सो अल्फा सॉरी फंक्शन कीज है एफ वन से लेकर के एफ ट्वेल्व तक, यानी कि ऑप्शन नंबर टू होगा यहाँ पे राइट आंसर, ठीक है। इधर भी आप देख सकते हो यहाँ पे डिफरेंट कीज हैं, आप लोग इसको अच्छे से नोट कर लीजिए। Option number two here we have the right answer. Next question is on which of the following output devices is hard copy often displayed. So यहाँ पे आउटपुट डिवाइसेस, इनपुट डिवाइसेस की एक लिस्ट आपके सामने दी गई है, आपको बताना है कि वो कौन सी आउटपुट डिवाइस है जो कि हार्ड कॉपी में किसी भी चीज को हमें देती है। तो आपको पता होगा जैसे मोबाइल में कोई फोटो है, वो फोटो अगर मुझे एक पेपर के फॉर्मेट में चाहिए, ये इसको बोलेंगे हार्ड कॉपी, एंड जब तक वो मोबाइल में है उसको बोलेंगे सॉफ्ट कॉपी। तो ये प्रिंटिंग का काम कौन करता है, प्रिंटर करता है। So option number three that means printer here is the right answer. Next question is chain printer is which type of printer. So हमारे पास प्रिंटर्स के भी डिफरेंट टाइप्स होते हैं, उनकी वर्किंग, उनकी प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग इनको जो है क्लासिफाई किया जाता है। सो मल्टीपल ऑप्शंस है, non impact, daisy wheel, dot matrix, line printer. So इस चार्ट की हेल्प से आप बता सकते हो आंसर क्या है। टाइप्स ऑफ प्रिंटर में दो चीजें हैं, इम्पैक्ट, नॉन इम्पैक्ट। फर्दर इनको डिवाइड किया गया है character printer, line printer, ink jet, laser and thermal printer में, ठीक है। सो क्वेश्चन में पूछा गया है, यहाँ पे पूछा गया है chain printer. So here we have chain printer, it is a type of line printers. So right answer is option number four.
सो लास्ट क्वेश्चन जो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस पर बेस्ड है वो है a bar code reader is an example of. अब बार कोड क्या होता है ये पहले आपको पता होना चाहिए। इस तरह से आप किसी भी प्रोडक्ट में देख सकते हो, ये जो कोड होता है, चाहे आप एक दस रुपए की पेन लो, चाहे बड़ा सा बड़ा कोई भी प्रोडक्ट खरीदो, ये कोड आपको मिलेगा ही मिलेगा। एंड जब भी हम मॉल वगैरह में जाते हैं तो बिलिंग इस मशीन की हेल्प से की जाती है, ठीक है। सो इस डिवाइस का नाम क्या है? ये होता है बार कोड, ये है बार कोड रीडर। इसको क्या बोला जाता है? Processing device, storage device, input या आउटपुट। ये क्या कर रहा है? इसके अंदर जो भी डेटा है उसको इनपुट ले रहा है। सो ये क्या है हमारे पास? इनपुट डिवाइस है, ठीक है। सो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस पे बेस्ड ये फाइव क्वेश्चंस थे। आपने कितना स्कोर किया है कमेंट कीजिए। नेक्स्ट आता है हमारे पास नंबर सिस्टम। ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है, एक क्वेश्चन जरूर यहाँ से एग्जाम में पूछा जाता है। सो नंबर सिस्टम में पहला क्वेश्चन है, computer uses which number system to store data and perform calculation. So computer कौन से डेटा का यूज करता है किसी भी चीज को स्टोर एंड कैलकुलेशन करने में? कंफ्यूज नहीं होना, बस आप इतना याद रखिए कि कंप्यूटर कौन सी लैंग्वेज पे काम करता है, कौन सी भाषा कंप्यूटर जनरली समझता है, octal, decimal, hexadecimal, binary. So right answer is option number four, binary language. ठीक है, डिटेल में नहीं जाते हैं, अगर आपको डिटेल में ये सारे कॉन्सेप्ट चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, आपको एक प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, वहां पे सेपरेट वीडियोस हैं टॉपिक वाइज जिसमें बहुत ही ज्यादा डिटेल में हमने बात की है, ठीक है। सो सिंपल याद रखिए, कंप्यूटर सिर्फ बाइनरी लैंग्वेज समझता है एंड बाइनरी लैंग्वेज किस फॉर्मेट में होती है ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। One two, zero two, two four and zero one. So computer binary language समझता है एंड बाइनरी लैंग्वेज होती है जीरो वन के फॉर्मेट में, ठीक है। So right answer is option number four. अब इसी पर बेस्ड तीसरा क्वेश्चन है कि बाइनरी फॉर्मेट एग्जैक्टली होता क्या है। अब जैसे मैंने कंप्यूटर में टाइप कर दिया सेवन, तो कंप्यूटर सेवन नहीं समझता, कंप्यूटर इसको जीरो एंड वन की लैंग्वेज में यानी कि बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करके काम करता है। वो कैसे कन्वर्जन होता है वो अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको पता चलेगा। So what is binary equivalent of decimal number nine. So एक नंबर दिया है एंड यहाँ पे देख सकते हो जीरो वन, जो मैंने आपको बताया कि कंप्यूटर जीरो वन की लैंग्वेज समझता है वो इस तरह से समझता है। अब हमें बताना है कि नौ नौ का यानी कि नाइन का इक्विवेलेंट क्या है। सो, इस तरह से याद रखना तो मुश्किल है, इसका एक ट्रिक मैं बताती हूँ। नाइन को आपने टू से डिवाइड करना है, एट टू जा सॉरी नाइन को आपने टू से डिवाइड करना है, फोर टू जा एट, वन यहाँ पे बच गया, टू टू जा फोर, बिल्कुल कैलकुलेट हो गया, फोर आ गया तो जीरो रिमाइंडर, टू वन जा टू, जीरो। तो हमेशा इसको टू से डिवाइड करना है, जो भी वैल्यू अगर बिल्कुल कैलकुलेट हो गया, जैसे टू टू जा फोर, जीरो बचा, टू फोर जा एट, लेकिन यहाँ पे नाइन है, वन बचा, तो इस तरह से हम करेंगे तो आंसर क्या आ गया वन जीरो जीरो वन। तो ये है one zero zero one, that is option number two.
Next question is A to F system is used in which of the following number system. अब जैसे मैंने आपको बताया कि बाइनरी, बाइनरी नंबर सिस्टम में हम यूज करते हैं 0 एंड 1, ठीक है, इसका पहचान होती है बेसिक 2 से। उसके बाद आता है हमारे पास ऑक्टल, जिसके भी बेस में 8 हो वो ऑक्टल है, जिसके बेस में 16 हो वो हेक्साडेसिमल है, जिसके बेस में, अ, 10 हो वो डेसिमल है। अब यहाँ पे पूछा गया है कि इनमें से ए टू एफ कौन यूज करता है, तो ए टू एफ बाइनरी तो यूज नहीं कर सकता। आंसर है option number 3, that is hexadecimal. So hexadecimal values क्या करती है, 0 से लेकर के 9 तक यूज करता है पहले, उसके बाद ए से एफ तक यूज करता है, ठीक है। सो इस तरह से हो जाते हैं ये 16 टर्म्स, देख सकते हो आप, 10 यहाँ पे हो गई, उसके बाद देखो 0 से 9 टोटल 10 वैल्यूज आ गई, ए से एफ टोटल 6 वैल्यूज आ गई, तो ये क्या हो गया, 16 हो गया। तो यहाँ पे इस according 3 is the right answer. Next question is which of the following is correct. So मैंने आपको बताया यहाँ पे बेस देखना है एंड then कन्वर्जन यहाँ पे होगा। सो 10 इसमें देखना है, मैं राइट आंसर पे जाती हूँ एंड कन्वर्जन आपको बताती हूँ। So right answer is option number 3, that is हमने डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट जब करेंगे तो बिल्कुल ठीक आंसर आ जाएगा। अब इसका कन्वर्जन कैसे करते हैं ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। जैसे हमने 9 को कन्वर्ट किया था उसी तरह से अब हमें 20 को 2 से कन्वर्ट करके काम करना है, ठीक है। सो इसको आप कन्वर्ट करके एक बार मुझे कमेंट करके बताइए, अगर आपका आंसर यही आता है तो वेरी गुड, तो भी मुझे कमेंट कीजिए कि यस आंसर बिल्कुल ठीक है। अगर नहीं आता है तो भी कमेंट कीजिए, मैं आपको कमेंट में ही इसका सॉल्यूशन दे दूंगी कि किस तरह से मैंने इसको सॉल्व किया था। अब आते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसपे कि हम बात करने वाले हैं नेटवर्किंग के बारे में। सो नेटवर्किंग भी एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इस पर बेस्ड 5 क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आती हूँ। उससे पहले ugc net paper 2 की बात करते हैं। सो पेपर 2 जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपको, जैसा कि मैंने बताया कि ये हमारा सब्जेक्ट रिलेटेड पेपर है, पोस्ट ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट होता है, तो हम इसमें इजीली स्कोर कर सकते हैं। बस इसमें हमें चाहिए क्या कि जो, अ, लेवल है ugc net का उसके अकॉर्डिंग कंप्लीट स्टडी मटेरियल हमारे पास होगा, तो हम इजीली इस एग्जाम में भी अच्छा स्कोर कर सकते हैं। सो, इसके लिए ग्लोबल ऑनलाइन की टीम आपके लिए कंप्लीट स्टडी मटेरियल लेकर आई है, जिसमें हम आपको देते हैं full syllabus notes and most expected MCQs. ये बिल्कुल अपडेटेड है, as it is questions exam में पूछे जाते हैं। 20 सब्जेक्ट्स की लिस्ट है आपके सामने, इसमें से जो भी आपका पेपर 2 है उसको सेलेक्ट कीजिए एंड स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप की हेल्प से कांटेक्ट कीजिए। इस स्टडी मटेरियल को आप लोग लाइफ टाइम के लिए यूज कर सकते हो एंड इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ और सिर्फ 1500 रुपीज। तो जल्दी से इसको ज्वाइन कर लीजिए।
सो, पहला क्वेश्चन है नेटवर्किंग पे बेस्ड, बहुत बेसिक चीज है। इसमें पूछा गया है what is the full form of LAN. हमारे पास नेटवर्किंग में तीन चीजें होती है जहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। पहली है लैन, दूसरी है मैन एंड तीसरी है वैन। ठीक है, सो लैन की फुल फॉर्म होती है option number three, local area network. एक ऐसा नेटवर्क जो कि अपने लोकल एरिया में काम करता है, जैसे कि एक बिल्डिंग है, एक फ्लोर है, वहां के कंप्यूटर सिस्टम्स को अगर हमने एक साथ कनेक्ट करना है, जैसे कि हमारे कॉलेज में, जैसे मान लीजिए हमारा एमसीए डिपार्टमेंट है, उसमें एक लैब है, लैब में ट्वेंटी कंप्यूटर्स इस तरह से कनेक्टेड हैं, वो सारे कंप्यूटर्स को हमने नेटवर्क की हेल्प से अगर कनेक्ट करना है तो हम लैन यूज करेंगे। सबसे छोटे लेवल पे अगर कंप्यूटर को कनेक्ट करना हो तो लैन यूज करते हैं। नेक्स्ट आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है कि मैन और वैन, इनकी फुल फॉर्म आप मुझे कमेंट करके बताइए। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पहले लैन पूछा गया था, इस बार हो सकता है मैन या वैन पूछा जाए। Next question is which of the following privately owned links owned and links the devices in single office building and campus. So LAN, MAN, WAN या फिर ऑल ऑफ द अबव, कौन है जो कि सिंगल ऑफिस बिल्डिंग और कैंपस को ज्वाइन करता है? अभी मैंने आपको बताया that is option number one, LAN. ठीक है, सो यहाँ पे आप देख सकते हो, एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ इसका। ठीक है, अब देखो यहाँ पे एक छोटी सी बिल्डिंग है, दूसरी छोटी सी बिल्डिंग है, तीसरी छोटी सी बिल्डिंग है। इसमें हमने यूज किया लैन वन। ठीक है, मान लीजिए कि ये किसी हमारा कॉलेज का एक सेटअप है, इसको एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल के साथ मैं आपको बताती हूँ। ठीक है, कॉलेज का है, ये है हमारा एमएससी डिपार्टमेंट सपोज, ठीक है, जिसमें हमने लैन वन यूज की। ये दूसरी बिल्डिंग है जिसमें बीएससी डिपार्टमेंट है, इसमें हमने लैन टू यूज कर दी। थर्ड है लैन थ्री यूज कर दी, ये हमारा मेडिकल डिपार्टमेंट है। सबने क्या किया, अपने अंदर जितने भी कंप्यूटर्स हैं उनको कनेक्ट करने के लिए लैन्स यूज कर दी। सबकी अपनी अपनी लैन है। ठीक है, इसके बाद अब क्या है, फाइनली है तो ये एक ही यूनिवर्सिटी की डिफरेंट बिल्डिंग्स। अब हमें इस पूरी यूनिवर्सिटी को एक ही नेटवर्क में कनेक्ट करना है, इन बिल्डिंग्स को भी आपस में कनेक्ट करना है, तो इन बिल्डिंग्स को कनेक्ट करने के लिए हम यूज करते हैं मैन। ठीक है, उसके बाद जैसे यहाँ पे ये सेटअप था तीन का, मैन वन है ये, उसी तरह से ये बन गया मैन टू। ठीक है, ये बन गया हमारे पास मैन टू। अब उसके बाद इसी तरह से हमने मल्टीपल मैन्स को कनेक्ट करके एक और बड़ा नेटवर्क बनाना है, उसको बोला जाता है WAN, that is wide area network. ठीक है, सो आई होप यहां से आपको कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा। ये बहुत ही इजी एंड बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है।
ठीक है, जैसे कि यूनिवर्सिटीज में हम कॉन्सेप्ट्स को यूज करते हैं, अपने अपने कैंपस है, छोटी छोटी बिल्डिंग्स, एक सोसाइटी, दूसरी सोसाइटी, तीसरी सोसाइटी, सबको कनेक्ट करते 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 क्या हो जाएगा, एक सिटी को हम कवर कर लेंगे। एंड सिटी में क्या होता है, केबल ऑपरेटर्स होते हैं। तो इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है जो हम केबल ऑपरेटर्स टीवी जो देखते हैं वो इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है। किसका? मैन का। वैन का एक बेस्ट एग्जाम्पल है इंटरनेट, जो कि वर्ल्ड लेवल पे काम करता है। ठीक है, सो आई होप यहां से कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है। Next question is what is modem? Modem क्या है? Transistor, vacuum tube, modulating, demodulating devices, none of the above. So modulating दो चीजों से बना है, मो एंड डम। इसका मतलब है मॉड्यूलेटर, इसका मतलब है demodulator. So right answer is modulating and demodulating devices. ये नेटवर्क में कन्वर्जन के लिए यूज होता है। ठीक है, डीएनएस, एक इंटरनेट के लिए डीएनएस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। DNS stands for domain name system. Sorry, option number four here is the right answer, domain name system. Next question is which of the following topologies provide a highly fault tolerant architecture? Topology का मतलब होता है अरेंजमेंट। अब देखो बहुत से स्टूडेंट्स होंगे जो बोल रहे होंगे कि मैम फटाफट से करवा रहे हैं तो ये मॉक टेस्ट है, डिटेल में same questions same questions as it is चाहिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, एक प्ले लिस्ट है जिसमें कि paper one Hindi and English by Ankita Sood लिखा होगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पे आप देखिए आईसीटी पर बेस्ड बहुत सी सारी यूनिट्स है जिसमें कि मैंने टॉपिक वाइज आप लोगों को डिटेल में सारी चीजें बताई हैं। तो जो कि कौन सी वो अरेंजमेंट है कंप्यूटर सिस्टम की जो कि हाईली फॉल्ट टॉलरेंस आर्किटेक्चर को यूज करती है। यहाँ पे देखो सबके डिजाइन है। So right answer is option number four, that is mesh. So here we have mesh topology. इसमें क्या होता है, every computer system is connected directly to every other computer system. So ये जो अभी मैंने ड्रॉ किया, ये यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम है इस स्ट्रक्चर में, ये जो मैंने अभी ड्रॉ किया कि हर एक कंप्यूटर सिस्टम दूसरे से डायरेक्टली कनेक्टेड है, ये होता है मैश के केस में। नेक्स्ट आते हैं ईमेल पर। ईमेल पर बेस्ड थ्री क्वेश्चंस मैं लेकर आने वाली हूँ, यहाँ से ही कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। POP3, IMAP and uh, are email accounts in which? POP3 and IMAP क्या है? POP3 का मतलब होता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये सिर्फ पोस्ट ऑफिस में यूज होगा। IMAP की फुल फॉर्म आप मुझे होमवर्क है ये आपका, आप मुझे कमेंट करके बताइए, एग्जाम में पूछी जाएगी फिर मत बोलना कि मैम ने नहीं दिया था। ठीक है, सो IMAP मतलब क्या? POP3 post office protocol. So ये दोनों रिलेटेड होते हैं। One only has to be connected to the server. एक हमारे पास ये सर्वर है, दोनों में से एक चीज सर्वर के साथ कनेक्टेड होती है to send and receive mail. जो हम ईमेल सेंड करते हैं, रिसीव करते हैं, ये हम इन दोनों की हेल्प से करते हैं। दोनों में से कोई एक चीज जो है वो डायरेक्टली सर्वर के साथ कनेक्टेड होनी चाहिए।
Next question is BCC is the in the internet refers to. BCC का मतलब क्या होता है? सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी। सो ये तो हम डिलीट कर देंगे क्योंकि यहाँ पे कंप्यूटर कॉपी है, बचे ये तीन ऑप्शंस। सो बी का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। ईमेल में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं BCC and CC. Right answer is option number 2। Next question is an unsolicited email message is sent to many recipient at once is called. एक अनसॉलिसिटेड ईमेल मैसेज है जो कि मैंने भेजा मेरे स्टाफ में जितने भी लोग हैं सबको, इसको क्या बोलते हैं? वॉर्म, वायरस, थ्रेट, स्पैम। बहुत इजी है, आपको पता होना चाहिए कि वॉर्म, वायरस और थ्रेट ये तीन चीजें जो हैं ये होती हैं ऐसी चीजें जो कि हमारे कंप्यूटर को हार्म कर सकती है, नुकसान पहुंचा सकती है। लेकिन स्पैम जो है ऐसी चीज होती है जो कि अनसॉलिसिटेड मैसेजेस को, अनसॉलिसिटेड चीजों को कलेक्ट करके रखता है। That is option number 4। Next question is which of the following is the appropriate format of URL of email? Email हम यूज करते हैं, उसका यूआरएल का एक अप्रोप्रिएट फॉर्मेट कौन सा है? आपको अब सब लोग ईमेल यूज करते होंगे, देख लो कौन सा एक अप्रोप्रिएट फॉर्मेट है। Right answer is option number 2। Next question is which of the following is a protocol? Protocol का मतलब होता है rule, set of rules used by email client to download emails to your computer. हमारे कंप्यूटर में हम ईमेल डाउनलोड करते हैं तो उसके पीछे बैकग्राउंड में कौन सा रूल, कौन सा प्रोटोकॉल काम करता है? TCP, FTP, SMTP, POP3। SMTP, POP मैंने आपको बता दिया, ठीक है। SMTP, FTP, TCP। Homework question है, जल्दी से इसका आंसर मुझे कमेंट करके बताइए। Right answer is option number 4, that is POP. Next, next session जो है, सेक्शन जो है, ये है वेब ब्राउजर्स, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट सेक्शन है, क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। पहला क्वेश्चन है examples of web browser. Web browser क्या होता है? जिसकी हेल्प से हम गूगल पे जा करके इंटरनेट की हेल्प से कुछ भी सर्च कर सकते हैं। Opera Mini, Netscape, Internet Explorer, Mozilla Firefox. इसके साथ एक और ऑप्शन हो सकता था गूगल क्रोम। अब शायद जिनको नहीं भी ये क्वेश्चन आता होगा, मैंने गूगल क्रोम लिखा, आपने और इजीली इसका आंसर दे देना है। ये इनके यहाँ पे देख सकते हो चार के चार जो है ये एक वेब ब्राउजर का एग्जाम्पल है, इसमें गूगल क्रोम को भी ऐड कर लीजिए। So option number 4 here we have is the right answer. Next question is Google is a, so Google क्या है? वेबसाइट है, बिजनेस सॉफ्टवेयर है, सर्च इंजन है, सोशल मीडिया है। गूगल सब लोग यूज करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है क्या होता है ये? सो, ये होता है एक सर्च इंजन। गूगल हमें कुछ भी चीज सर्च करने में हेल्प करते हैं ना। मुझे अगर अपना चैनल ग्लोबल ऑनलाइन सर्च करना है मैं गूगल पे जाऊंगी, मुझे ugc net के बारे में सर्च करना है मैं गूगल पे जाऊंगी। तो ये एक सर्च इंजन होता है।
Next question is what is browser. मैंने आपको अभी बताया फर्स्ट क्वेश्चन में ब्राउजर क्या है। So it is a software that enables internet user to view a web page. ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट हमारा लास्ट सेक्शन है, ये वायरस पर बेस्ड, बहुत इंपॉर्टेंट है। वायरस के जितने टाइप्स होते हैं वो यहाँ पे आपके क्लियर हो जाएंगे। सो वायरस की अगर हम बात करें तो पहला क्वेश्चन है a computer program that copies itself to other computers across the internet is called. हमारे कंप्यूटर में एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो कि अपनी कॉपी खुद बनाता है। जैसे मान लीजिए ए नाम का कोई प्रोग्राम है, ये क्या करेगा, बार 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 अपनी कॉपी अपनी कॉपी बनाता जाएगा। एंड जब भी हम इंटरनेट यूज करेंगे, इंटरनेट के थ्रू एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में, दूसरे कंप्यूटर से तीसरे कंप्यूटर में, जैसे भी हम लोग कनेक्ट होते जाएंगे, इस तरह से मान लीजिए मल्टीपल कंप्यूटर्स इंटरनेट से कनेक्ट होते जाएंगे, वो चीज अपने आप को स्प्रेड करती जाएगी। क्या होता है वो? Computer virus, worm, program virus, trojan horses, ये सारे के सारे वायरस के टाइप्स हैं। लेकिन ये जो मैंने बताया ये है वॉर्म। अब कीड़ा, कीड़ा बोलते हैं, है ना। मान लीजिए मेरी स्किन में कोई प्रॉब्लम हो गई, मेरी स्किन में कोई प्रॉब्लम हो गई, मैं किसी दूसरे पर्सन से टच हुई, वो प्रॉब्लम उसको चली गई, ये पर्सन आगे चार लोगों के साथ कांटेक्ट में आया, सेम प्रॉब्लम उसको चलेगी, ये कीड़ा जो है वो फैलता जाता है, that is called worm. Next question is which of the following is a software that once installed on the computer. एक कंप्यूटर में एक सॉफ्टवेयर को मैंने इंस्टॉल कर दिया, ये क्या करता है, इसके बाद मुझे पता नहीं है कि ये अपने मेरे कंप्यूटर में आ गया है, उसके बाद मैं आराम से जैसे अपना इंटरनेट यूज करती हूँ, मैं वैसे इंटरनेट यूज कर रही हूँ। मैंने अपना इंटरनेट यूज किया तो ये सिस्टम क्या करता है, ये सॉफ्टवेयर क्या करता है, सारी की सारी चीजों को ट्रैक करता है, ये पूरा देखता है कि मैं क्या ब्राउज कर रही हूँ, मैं क्या ढूंढ रही हूँ, क्या नहीं ढूंढ रही हूँ, एंड वही चीजें मुझे एडवर्टाइजमेंट के रूप में दिखाता है। अब इसका एक एग्जाम्पल बताती हूँ। हम लोग अमेजॉन यूज करते हैं, मान लीजिए अमेजॉन में आज मैंने शूज देखे, उसके बाद मैंने थोड़ी देर के बाद फेसबुक चलाया, तो फेसबुक में आपने देखा होगा शूज की एड्स की लिस्ट दिखती रहती है। अमेजॉन पे कुछ सर्च किया, फ्लिपकार्ट पे कुछ सर्च किया, मैं एग्जाम्पल के लिए ले रही हूँ, कोई भी वेबसाइट हो सकती है, वो सारी चीजें बार बार वहां पे दिखती हैं। तो ये होता है क्या, adware, spyware, malware, bots. So ये होता है एडवेयर। एडवर्टाइजमेंट शो होती है तो एडवेयर होगा। ये हमारी सिस्टम पे एक फाइल डाल देते हैं, उसके बाद मैं अपने कंप्यूटर पे कुछ भी सर्च करती हूँ इंटरनेट पे तो वो सारी चीजें लिंक हो जाती हैं एंड उससे रिलेटेड एडवर्टाइजमेंट वो मुझे देता रहता है। इवन गूगल पे भी, अमेजोन में शूज देखे, उसके बाद गूगल पे भी कुछ सर्च करोगे तो आपको वही शूज के वहां पे लिस्ट दिखेगी।
ठीक है, next question is viruses which executes when computer starts is. So जैसे ही हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं, अभी मेरा कंप्यूटर ऑफ है, मैंने बटन प्रेस किया, एक जो प्रोसेस होता है स्टार्टिंग का दो से चार सेकंड का, उसमें एक वायरस जनरेट होता है, उसको क्या बोलते हैं? Macro, trojan horse, boot sector, file infector. बहुत इजी है, ये जो कंप्यूटर को ऑन करने का प्रोसेस होता है, जनरली बता रही हूँ, कंप्यूटर का स्टार्ट बटन प्रेस करने से लेके विंडो ओपन होने तक जो प्रोसेस होता है उस प्रोसेस को बोला जाता है बूटिंग प्रोसेस, कि हमारा कंप्यूटर बूटिंग पे है। चाहे हम मोबाइल की बात करें, मोबाइल स्विच ऑफ हो गया, ऑन कर रहे हैं, वहां से लेकर स्क्रीन आने तक के बीच के प्रोसेस को बूटिंग बोलते हैं। ठीक है, सो ये होता है boot sector virus. So I hope आज के क्वेश्चंस आपको पसंद आए हैं एंड मुझे कमेंट करके बताइए आपने कितना स्कोर किया है। कोई चीटिंग नहीं की होगी आई होप आप लोगों ने। एंड जल्दी से कोर्सेज की पूरी जानकारी के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप की हेल्प से कॉन्टैक्ट कीजिए। So thank you so much for watching this video and I wish you.